उधारण 10 एक समांतर शेणी का पीवा पद क्यूँ और क्यूवा पद पी है तो शेणी का एमवा पद ग्यात कीजिए हल मान लीजिए समांतर शेणी का प्रथम पद ए और सार्वांतर अंतर सार्वांतर डी है यहां समांतर शेणी का पीवा पद प्रश्ण अनुसवार क्यू दिया है इसी लिए हमारे पास सूत्र ए धन एन के स्थान पे हम लिखेंगे पी रिण एक कोश्टक बन डी हमने यह सूत्र लिए लिया है ए धन एन रिण एक कोश्टक में गुणा डी बराबर एक एन के स्थान में हमने पी रखाया तो ए धन पी रिण एक कोश्टक में गुणा डी बराबर क्यू इसे हम समीकरण एक मानते है समांतर समांतर शेणी का क्यूवा पद पद प्रश्ण नुसार दिया हो है पी इसी लिए ए धन क्यूवा पद के लिए हम एन के स्थान पे क्यू रखेंगे क्यू रिण एक कुश्टक बन गुणा डी बराबर यह दिया है पी यह हो गया हमारा समीकरण दो समीकरण एक में समीकरण दो को घटाने पर समीकरण एक जो है हमारे पास है ए धन कोश्टक में पी रिण एक कोश्टक बन गुणा डी बराबर क्यूवा यह हमारा समीकरण एक है और समीकरण दो को हम घटाएंगे इससे तो ए धन कोश्टक में क्यूव रिण एक कोश्टक बन डी बराबर पी इससे हमें घटाना है तो घटाने के लिए हम दूसरे समीकरण के चिन्नों को बदलेंगे धन की स्थान पर रिण यहां दूसरे स्थान यहां धन के स्थान पर रिण और यहां पर भी रिण तो ए रिण ए शून नहीं हो जाएंगा इसी प्रकार से यहां पर इसको घटाएंगे तो हम इसे कोश्टक में लिखेंगे कोश्टक में हम लिखेंगे पहले P RIN 1 D को उभहनिष्ट ने लेंगे RIN घटा रहें तो इसका चिन बदला तो ये RIN और दूसरे कोश्टक में Q RIN 1 कोश्टक बन और बड़ा कोश्टक बन और उभहनिष्ट हमने D सर्वानतर D को उभहनिष्ट निकाला है बराबर Q RIN P अब छोटे कोश्टक को खोलने पर हमें प्राप्त होता है P RIN 1 RIN Q और RIN को RIN 1 से गुणा करेंगे तो RIN 1 को RIN 1 से गुणा करेंगे तो धन 1 बड़ा कोश्टक बन D बराबर Q RIN P अब RIN 1 और धन 1 कट जाएंगा तो हमें कोश्टक के अंदर मिलेंगा कोश्टक बन D बराबर यहां पर फिर हमें प्राप्त हुआ Q RIN P या D बराबर यहां से हम RIN 1 को उभैनिश निकालेंगे तो RIN 1 निकालेंगे हम RIN लिखेंगे और 1 को छोड़ देंगे और उसके बाद हम क्यूंकि हमने RIN 1 को निकाला है तो पहले धनात्मक संख्या यहां P बन जाएंगा और RIN 1 को निकालने से यह RIN 1 धन Q जो है RIN Q बन जाएंगा बटा इसका पक्षांतर करेंगे तो P RIN Q इस तरह से हमें प्राप्त होता है D बराबर अन्श में कोश्टक में P RIN Q और हर में कोश्टक में P RIN Q कट जाएंगा क्योंकि दोनों समाने कोश्टक के अंदर की संख्या तो D का मान हमें प्राप्त होंगा एक इसे हम समीकरण 3 मानते है आगे देखते हैं अगले प्रिष्ट पर चलिए आगे देखते हैं हमको मिला था D बराबर RIN एक जिसे हमने समीकरण 3 नाम दिया था अब समीकरण 3 से D का मान समीकरण एक में रखने पर हमारे पास समीकरण एक जो था वह था A धन कोश्टक में P रिण एक कोश्टक बन गुणा D बराबर Q इस पहले समीकरण में हम D का मान रखेंगे D का मान हमें RIN एक प्राप्त हुआ है तो हम लिखेंगे यहां पे A धन कोश्टक में P रिण एक कोश्टक बन और क्योंकि D का मान हमें RIN एक मिला है तो उसे हम कोश्टक में RIN एक लिखेंगे बराबर Q या A बराबर या A बराबर कोश्टक को खोलेंगे हम तो हमें प्राप्त होंगा या A बराबर इसका हम पक्षांतर करेंगे तो हमें प्राप्त होंगा Q धन ये रिडेक को जब हम पूरा पक्षांतर करेंगे दूसरे पर्द को तो यह धनात्मक में हो जाएंगा तो यह Q के स्थान पे Q और यह हमें कोश्टक में बिलेगा पी रिण एक यह रिण जो है पक्षांतर करने में धनात्मक हो गया है या A बराबर Q धन पी रिण एक इसे हम समी करन चार नाम देते हैं अब शेणी का M वपद A M भराबर A प्लस M रिण एक गुणाडी हमने सूतर लगाया A धन N रिण एक कोश्टक में गुणाडी यहाँ पे हमें M वपद निकालना है तो हम N की जगा M को रख दिये अब यहाँ पे हम A का मान जो निकाले थे वो निकाले थे P धन Q रिण एक इसे हम कोश्टक में लिख लेते हैं धन कोश्टक में M रिण एक कोश्टक बन और हमने D का मान रिण एक ग्याद किया था समी करण 3 से इसे हम D के स्थान पे रिण एक लिक लेते हैं बराबर इसे हल करने पर हमें प्राप्त होंगा P धन Q रिण एक और जब हम कोश्टक खोलेंगे ये दोनों कोश्टक को जब गुणा करेंगे रिण एक जब गुड़ा होंगा तो M धन M रिण एम बन जाएंगा और रिण एक को रिण एक से गुड़ा करने पर धन एक बनेगा यहाँ पर रिण एक और धन एक कट जाएंगा इसका मान शून ने हो जाएंगा तो हमें प्राप्त होंगा P धन Q रिण M. इसलिए इसलिए शर्णी का M वा पद M वा पद जो है उसका मान है P धन Q रिण M तो हमने ग्याद कि कि दिएगे शर्णी का M वा पद जो है वहाँ P धन Q रिण M होगा यह सुधारण का हल है